दोस्तों, बॉलीवुड की मशहूर एक्ट्रेस और मिस यूनिवर्स रह चुकी Sushmita Sen का अपने long time boyfriend Rohman Shawl के साथ ब्रेकअप हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, सोशल मीडिया पर इस वक्त इसी बात की चर्चा है कि Sushmita Sen ने अपने से 15 साल छोटे Rohman Shawl के साथ ब्रेकअप कर लिया है। Sushmita Sen ने अपने सोशल मीडिया पोस्ट के ज़रिए इस बात को कंफर्म कर दिया है कि रोहमन के साथ उनका तीन साल का रिश्ता खत्म हो चुका है। दोनों के रास्ते अलग हो चुके हैं, लेकिन दोनों अभी भी दोस्त बने रहेंगे। जब से ये खबर सामने आई है कि सुष्मिता ने रोहमन के साथ ब्रेकअप कर लिया है, उसके बाद से फैंस काफ़ी परेशान भी नजर आ रहे हैं। इसके साथ ही कुछ लोग ऐसे भी हैं जो Sushmita Sen के इस कदम की काफ़ी तारीफ कर रहे हैं। फैंस के रिएक्शंस की बात करें तो Sushmita Sen के ब्रेकअप पोस्ट के बाद उनके पोस्ट पर कई तरह के कमेंट्स आ रहे हैं। आप भी देखिए फैंस क्या कुछ कह रहे हैं सुष्मिता के ब्रेकअप को लेकर। कुछ फैंस सुष्मिता के इस कदम को उनका परफेक्ट डिसीजन बता रहे हैं, तो कुछ लोगों को काफी दुख भी हुआ है ये बात जानकर कि Sushmita Sen ने रोहमन के साथ ब्रेकअप कर लिया है। फैंस को Sushmita Sen और रोहमन की जोड़ी बहुत ज्यादा पसंद आती थी और फैंस इस बात का इंतजार भी कर रहे थे कि सुष्मिता कब Rohman Shawl के साथ शादी करेंगी। ब्रेकअप की खबरों के साथ ही ये खबरें भी सामने आ रही हैं कि सुष्मिता से ब्रेकअप के बाद Rohman Shawl ने उनका घर भी छोड़ दिया है और इस वक्त अपने किसी फ्रेंड के घर पर शिफ्ट हो गए हैं Rohman Shawl. आपको बता दें, Sushmita Sen और रोहमन की मुलाकात इंस्टाग्राम पोस्ट के जरिए हुई थी। वहीं दोनों के बीच मैसेज में बातचीत शुरू हुई और ये बातचीत कब प्यार में बदल गई किसी को पता भी नहीं चला। इंस्टाग्राम पर शुरू हुई ये लव स्टोरी इंस्टाग्राम पर ही खत्म हो गई है, क्योंकि Sushmita Sen ने पोस्ट के जरिए ये कंफर्म कर दिया है कि उनका रोहमन के साथ रिश्ता खत्म हो गया है और इस वक्त दोनों अपने अलग-अलग रास्तों पर चल गए हैं। फैंस के Reaction से ये पता चल रहा है कि उन्हें Sushmita Sen और रोहमन का ब्रेकअप करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। वो काफी परेशान है इस बात को लेकर कि आखिर दोनों ने ब्रेकअप क्यों कर लिया, क्योंकि दोनों की जोड़ी को फैंस खासा पसंद करते थे। अगर आपको भी यही लगता है कि Sushmita Sen और रोहमन ने ये डिसीजन गलत लिया है तो जल्दी से हमारे कमेंट सेक्शन में आकर बताएं कि इन दोनों के ब्रेकअप को लेकर आपका क्या कुछ कहना है।